Ready, start. अपर सेशन न्यायाधीश पश्चिम गोदावरी खंड इलुरु के न्यायालय में उन्नीस सौ उन्यासी के सेशन मामला संख्या सत्रह में अभियुक्त एक से लेकर तीन इस अपील में अपीलार्थी हैं। विराम। उन्हें भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के साथ पठित धारा तीन सौ चार भाग दो के अधीन दोष सिद्ध किया गया है और उनमें से प्रत्येक को पाँच वर्ष की अवधि तक के कठोर कारावास से दंडादिष्ट किया गया है। विराम। इसके अतिरिक्त अभियुक्त एक को अभियोजन साक्षी एक को डंडे से उपहति कारित करने के लिए भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तेईस के अधीन भी दोष सिद्ध किया गया है और उसे तीन मास की अवधि तक के कठोर कारावास से दंडादिष्ट किया गया है। विराम। अभियुक्त दो को भी अभियोजन साक्षी एक को साधारण उपति कारित करने के लिए भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौबीस के अधीन दोष सिद्ध किया गया है और छः मास तक की अवधि के कठोर कारावास से दंडादिष्ट किया गया है। विराम। सिद्ध दोष अभियुक्तों ने अर्थात अभियुक्त एक से लेकर अभियुक्त तीन ने यह प्रस्तुत अपील फाइल की है। विराम। इन तीनों अभियुक्तों का सात अन्य अभियुक्तों के साथ अभियोजन साक्षी एक को उपति कारित करने के लघु अपराधों के अलावा भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के साथ पठित धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस और तीन सौ दो के अधीन दंडनीय अपराधों के लिए भी विचारण किया गया। विराम। तथापि विद्वान अपर सेशन न्यायाधीश ने अभियुक्त चार से लेकर अभियुक्त दस तक को पूरी तरह दोषमुक्त कर दिया। विराम। पैरा आरंभ में यह अपील हमारे विद्वान बंधु न्यायाधीश मुक्तदर के समक्ष प्रस्तुत की गई। विराम। अपीलार्थियों के विद्वान काउंसिल श्री डी द्वारकानाथ ने एक प्रारंभिक मुद्दा उठाया, अर्थात यह कि दोष सिद्धि अपने आप में अवैध है, क्योंकि भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के साथ पठित धारा 302 के अधीन कोई आरोप नहीं लगाया गया है। विराम। हमारे विद्वान बंधु न्यायाधीश मुक्तदर के समक्ष यह दलील दी गई कि जब 10 अभियुक्त व्यक्तियों पर भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के साथ पठित धारा 302 के अधीन आरोप लगाया गया हो और जब उनमें से सात अभियुक्तों को दोषमुक्त कर दिया गया हो तो शेष तीन अभियुक्त अर्थात अपीलार्थियों को भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस को लागू करते हुए भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के साथ पठित धारा 304 भाग दो के अधीन दोषसिद्ध नहीं किया जा सकता। विराम। इस दलील का सार यह है कि जब भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के अधीन कोई आरोप न हो तब उसका अवलंब नहीं लिया जा सकता। विराम। इस संबंध में विद्वान लोक अभियोजक द्वारा ए गोपत गोपैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य में इस न्यायालय के एक खंड न्यायपीठ के विनिश्चय का अवलंब लिया गया है, जिसमें यह अभिनिर्धारित किया गया है कि यदि भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के साथ पठित धारा 302 के अधीन कोई विनिर्दिष्ट आरोप लगाए बिना भी न्यायालय साक्ष्य के आधार पर यह निष्कर्ष निकालता है कि किसी विशिष्ट अभियुक्त ने सामान्य आशय में हिस्सा लिया है तो उसे ऐसे अपराध के लिए दोषसिद्ध ठहराया जा सकता है। विराम। तथापि अपीलार्थी के विद्वान काउंसिल श्री एम द्वारकानाथ ने अपनी इस दलील के समर्थन में मैना सिंह बनाम राजस्थान राज्य में उच्चतम न्यायालय के विनिश्चय का अवलंब लिया है कि ऐसी दोष सिद्धि कायम नहीं रखी जा सके, जा सकती। विराम। हमारे विद्वान बंधु न्यायाधीश मुक्तदर ने जिन्होंने यह निष्कर्ष निकाला है कि उच्चतम न्यायालय का उपर्युक्त विनिश्चय खंड न्यायपीठ की।
जानकारी में नहीं लाया गया था। यह महसूस किया कि मामले को अधिकृत निर्णय के लिए खंड न्यायपीठ के समक्ष प्रस्तुत किया जाए विराम। इस प्रकार अब यह मामला हमारे समक्ष पेश किया गया विराम पैरा। अंतर्वलित विधि प्रश्न पर विचार करने से पहले हम आवश्यक तथ्यों का वर्णन करेंगे विराम। तीनों अपीलार्थी और अन्य सात अभियुक्त अर्थात अभियुक्त चार से अभियुक्त दस सभी डे डेंडलुरु के निवासी हैं विराम। अभियुक्त एक से लेकर अभियुक्त तीन भाई भाई हैं। अभियुक्त चार और अभियुक्त पाँच भाई भाई हैं और अन्य अभियुक्त अभियुक्त एक से लेकर अभियुक्त तीन के निकट सहयोगी हैं विराम। मृतक और उसके पुत्र अभियोजन साक्षी एक से लेकर तीन और अभियोजन साक्षी पाँच भी डेंडुलुरु के निवासी हैं विराम। कुछ समय पूर्व अभियुक्त नौ एक वीरम्मा चेनानी चौधरी नामक व्यक्ति के खेतों की देखभाल निगरानी किया करता था। ऐसा करते समय अभियोजन साक्षी तीन को उस छः एकड़ वाले खेत में पानी देने के लिए गया था विराम। अतः अभियुक्त को मृतक के कुटुंब से दुश्मनी हो गई विराम। अभियुक्त नौ ने पानी रोकने के लिए जल मार्ग में रखी गई बाधा को हटा दिया विराम। इतना कहना पर्याप्त होगा कि दोनों समूहों के बीच भावनाएं संबंध तनावपूर्ण है विराम। इस प्रकार तारीख ग्यारह आठ उन्नीस सौ अठहत्तर को रात को लगभग आठ बजे। किससे कहा था पढ़ने के लिए मैंने?